कि på last class में हमने क्या सीगा था कि हम किसी भी vector को हमने सेखा था last class में unit vector उसको मैं फ़रा सा आघ्या और पढ़ेंगे आच unit vector में हमने क्या सीखा था unit vector along unit vector along x axis जलूंग X एकसि इसे क्लब क्या लिखते थे आई क्या एकसिस इसे प्रिखा के रिखा थे तो लोग आई क्या अब यहां पे यह वाला एक फिगर है जिसमें की हमको बोला गया कि यहां पर कोई पॉइंट है यहां पर जिसका कोड़नेट बोला गया 1,1,1 तो बताओ यह वाला जो वेक्टर होगा यह आर वेक्टर जिसको हमने ब्लू लाइन से दिखाई गया इसको हम कैसे लिसकते यह वाला इसको मोतलब क्या हो गया कि हम पहले एक्स आक्सिस पर चले वन पिर हम य एक्सिस पर चले वन त्यकिखे अंग यहां को हम यह पौँच दो यह यह ओंकर जए ह। यह बोला जाएगा कि यह आर वेक्टर को लिको आर वेक्टर को मैंसा रहे सकते हैं अगर हमसे पूछ लेगा कि यह आर वेक्टर का मैंनी जुक्त्य होगा यह निकालना बड़ा आसान है में कैसे निकाला इसको यह वाली वालु वालु हो जाएगी यह वालु हो जाएगी यह सब्सक्राइब यह कितना हो जाएगा? यह देखो यह है 1 यह length कितनी होगी? 1 होगी फिर उसके बाद यह वाले length कितनी हो जाएगी? इभी 1 होगी ना यह length कितनी हो जाएगी? देखो तो 5डर सनाम से यह length हो जाएगी root over x square आए है उर डॉस ज अफंड लन्ट कितनी है यह यह लैंग तो वाई है योकी वन भी आगया था अगर मैं यहाँ से देखू अगर और कितना हो जाएगा आर हो जाएगा रूट और रॉट ओवर य का स्कुए प्लस इसका स्कुए यह कितना है यह रूट एकक्स रूट ओवर ठीक है, यह हो जाएगा ठीक है, यह र क्या हो जाएगा, र हो जाएगा, रूट ओवर X स्कार प्लस Z स्कार प्लस Y स्कार इसी को और में का लिए सकता रूट ओवर X स्कार प्लस Y स्कार प्लस Z स्कार यह हमारा यह तो R वेक्टर है यह वाला R वेक्टर इसका मैंनिटी बगार निकालने के लिए बुला जाए तुम यह फॉर्मले से निकाल सकते दसी पूश्टे का पतब इस आर का मैंनिटीट किया है कि बाहने लिका R का मैंनिटीड हो गया रूट ओवर स्कारट लस बन का स्कारट लस बन का स्कारट इस वूट सी जूने सब को आए कि निए इपास तो अमने बलो हाया ना सब क्लियर हो गया सब क्लियर हो गया इसका लेकिन फोर्म ना यह डेरिवेशन नहीं लिखे तो चलेगा डेरिवेशन नहीं लिखे तो चलेगा समझने के लिए बाकि कुछ इजाम में ना बोर्ड में आता है इसके बाद देखो नेक्स एक कोशन करो लगत पर पता फट इसका मांधिटूद निकालो इसका मताव मांधिटूद क्या होगा पूरली कर सकता है I think सब को आगे हो गाना सा अब एक कोशन आगे देखो इस पर और कैसे कैसे कोशन साहेंगे इसके एक कोशन ऐसा रहेगा what must be added to a vector equals to 3i cap plus 4j cap minus k cap to obtain unit vector along x-axis यह हमारा कोशन है कि हम इसमें क्या चीज आड करें ताकि हमको unit vector में आड करते हैं बी वेक्टर अगर हमने a vector में अगर आड कर दिया बी वेक्टर तो हमें क्या मिल जागा unit vector मिल जागा लोग x-axis मतलब unit vector along x-axis चाग i cap हो जाएगा अब यह a क्या है a तो 3i cap plus 4j cap minus k cap plus b vector equals to i cap this implies that b vector क्या हो जाएगा यह धर जाएगा हो जाएगा minus 2i cap minus 4j cap और इधर जाएगा plus 2 तो मैं आए कि निया है सबको बलो मैं इसार समझी लिया है देखो यह एक vector है इसमें क्या चीज़ हम जोड़े ताकि हमको एक नया vector मिले जो की एक unit vector वालं x-axis तो इसमें जोड़े एमें इसमें जोड़े एमनें जोड़ दिया धी जोड़े घ्रचा विर्च वडरेगा विर्चा विर्च मिलाःगा लूं x-axis गुर्च चैका अप्चे क्या था हुड्च आइक प्धिया जोड़े जोड़ ही। एक कोशन खुछ से करो तो पोशन लिखना P वेक्टर इकोल्स टू I cap प्लस 4 J cap प्लस K cap इसमें क्या एड करे ताकि यूनित वेक्टर मिले हमको अलों Z axis सब को इसका अंसर बताओ सब को चैट बाक्स प्लस अंसर दो इसका P में क्या एड करे ताकि हमको यूनित वेक्टर मिल जाए लों Z axis चैट बाक्स में सब कोई आंसर दो और इससे और औरल ही होना चाहिए रूम लोग से आंसर दो जपकोई अज इससेदो ने में इए व्वाला चाहिए यहाला चाहिए मैं क्या ऐ भोखल्षाग के वंगवॉण था यूतार के वाले चाहिए कि मैंने और यह चकार था कि हम लोग एक्तर थे कि विसंज़ शीच पॉला गया कि हमारे पास आई के शना उतक्त स्वार में शीन dot निकाल में ट paljon a का तरीका तरीका में स 먹는 booklet क सक्वार्व तफ़ार बलसara बेस्क पर क्लोट को रूट ऑवर इस का स्वार करहा और जाल अलगरके स्पपर झाल मानला है एक विडे म्यार प्लाग कर दंपर आफStra Keมन आकर में क्या जोड़ किम्म यह युनिट वेक्टर लोंग X-axis मिल जाए तो हमने यहां पर B को हमने subject बना दिया तो यह i-cap minus 3 i-cap minus 2 i-cap हो जाएगा इधर के minus 4 j-cap यह इधर के आप plus k है यह आंसर होगे अब पूछा गया P vector है यह इसमें क्या जोड़े ताकि हमको को युनिट वेक्टर मिल जाए लोंग Z-axis इसके क्यों जोड़ देते हैं इसको को क्या मिल लेगा के क्या पिल लियाएगा ठीक है बाकी लोग का आंसर नहीं है जुरूबी इशा वेश सब को यह आंसर दो अगर नहीं समंध में आ रहा तो chat box पर डाल दो कि समंध में नहीं आया तो यह सबता को पूछ लिखकत नहीं है ओकि वाद नहीं कोई बात तरी सब्सक्राइटर कोई दिक्कत नहीं है देखो कोई भी करते ही, देख अभी, फिर चे देखो देखो इधर, बोला गया है, कि एक वेक्टर है, A वेक्टर ठीक है, मैं ब्लेक मार्क पर उसकरते हूँ मैंने क्या बोला, A वेक्टर है जिसकी वैल्यू हमको दीगा, यह आई-कैप, प्लस जे-कैप, प्लस के-कैप स्पेस पे कही लिए वेक्टर होगा, इसमें कुछ जोड़ो, क्या जोड़ो, B वेक्टर जोड़ो अब मानलों को एक वेक्टर आखर ऐसा होता है, उसमें अगर हमने किसी चीज को जोड़ दिया, तो हमें आंसर में तो को थर्ड ही वेक्टर मिल जाता है अगर हमने इस वेक्टर में कुछ जोड़ दिया तो आंसर हमको क्या मिल जाता है थर्ड वेक्टर मिल जाता है तो बोला इसमें कुछ जोड़ो ऐसा क्या जोड़ना पता नहीं है ताकि हमें क्या मिल जाए यूनिट वेक्टर मिल जाए एक नया वेक्तर विले यह क्या नया वेक्तर है नया वेक्तर विले विच इस unit vector which is along unit vector along x axis along x axis हमको इससे क्या मिलना चाहिए unit vector मिलना चाहिए along x axis तो a में हमको क्या जोडना है b जोडना भी मुझे पता नहीं लेकि मुझे फाइनल आशर पता है तो मैंने क्या किया i cap plus j cap plus k cap मैंने क्या किया b जोडा ताकि मुझे क्या मिल जाए unit vector मिल जाए along x axis unit vector along x axis मतलब क्या होता है i cap याद रतना unit vector along x axis एक ऐसा vector draw करो जिसकी value 1 है और along x axis है उसको किससे दिखाते है i के ओपर टोपी से एक unit vector along y axis किससे दिखाते है अगर हमको निकालना है यह भी वेक्टर निकालना है जो भी हमको बोला जागा question k recording सबको आय की नहीं आया अगर यह चीज आ गई है तो इसको solve करो और नहीं आई है तो बोलो कि समझ में नहीं आया एक वेक्टर है मारे पास a vector equals to 3 i cap plus 2 j cap plus k cap इसमें क्या add करें ताकि हमको मिले unit vector along y axis इसको solve करो सबका answer आना चाहिए सब solve करो इसको जो method किया है ना a में b को जोड़ो और equal to लिखोगे जे क्या निकालो answer क्या आएगा a में b को जोड़ो और equal to क्या लिखेंगे हम लोग जे क्या थीक है समझ बाकी लोग दो answer ठीक है बाकी जली जली answer दो अश्राई है तुम्हारा भूमीत बादा जे कहा गया जे भी आए गार तुम्हारा माइनस जी आएगा माकी लोग दो आएँ सो रीग है ठीग देओ डीग डीओ ऐख़ा जे करें भी अचुक्त क्यों एख़िए? सही है भूमित वरव बाकी लोग निकालो आंसर जेसिका माइनस माइनस 5 कहां से आएगा 3i प्लस 2j सही है इशा प्लस k इसके बस यही स्टार्ट हुआ था अच्छी था प्लस b वेक्टर अभी दे रहा हूं है एक प्लस 2 हो जाएगा जे क्या ठीक है इसको फटावर्ट यह मने लिग दिया भी बेटर निकल दाएगा भी माइनस 3i माइनस जे माइनस के तो सबको आए कि नहीं आए भी समझें बोलो इस ते भी आंसर नहीं दिया जिसका भी इस कोशन का समझ में नहीं आया बोल दो वहाँ पर समझ में नहीं आया ओके सबको आरा ना को दिकत नहीं है अभी ऐसा कोशन अगर दू बनाने के तो बन जागा सबसे सर नहीं समझ आया नहीं समझ में आया देखो फिर से कोई भी वेक्टर अगर हो ए वेक्टर इक्वल्स टू आई कैप प्लस जे कैप प्लस के कैप इसमें क्या एड करें हम लोग वेक्टर एड करते हैं मतलब क्या इसकी वैल्यू क्या आएगी ताकि हमको मिले आंसर इकवल्स टू यूलिब वेक्टर अलों एक्स एक्सेज वाई एक्सेज कुछ भी दे सकता है वहां पे तो मानो वी वेक्टर हमने आड किया तो आई प्लस जे प्लस के प्लस हमने क्या एड किया भी वेक्टर तो मैं उससे आंसर में क्या मिलेगा आई कैप मिलेगा क्योंकि यह वाला इतना समझ में आया कि नहीं है पर मुझे पहले हाया ना बोलो किसी को यह समझ में नहीं आया तो बोलो जो भी क्वांटिटी दी जाएगी उसमें अन्नोन चीज को एड कर दो ऐसा और उसकी एक्वल दिखा दो जो तुमको रिजर्ट में चाहिए अगर वो युनिट वेक्टर आलों एक से तो आई क्याप युनिट वेक्टर आलों वाई कि यह कंड न के यह चंग इतना समा इख एक लग्यान को कुई सब्चलिय को एक सब्सुम्थन ऋख्याए टृब्सीलिट नहीं रिए को दिक्क्त नहीं है तो की हमलोगे इक इसिक ने कर किस您 दो थाकर मैं गेती की सम्झाता हुँ जांकर आति सम्ज़मीं क कि यह समन नहीं है तो बोल दो सा समझ में नहीं है कोई दिक्कत नहीं है पिर अरे पिल सिंपल है यह जिसमें जो वेक्टर तुमको दिया जाएगा ना उसमें क्या एड करना है वो चीज यहां पर लिग दो बस और इक्वल दिखा दो जो तुमको चाहिए वाट शुट भी एड़े टुए वेक्टर तुगए यूनिट वेक्टर क्या चाहिए अपने को यहां दिखादो जो चाहिए और जो एड करना वो यहां पर लिग दो बस तुमको निकालना वो यहां पर लिग दो अब यहां पर V वेक्टर क्या हो जाएगा आई मानास इस जी रो आई कैप जे को इधर बेर जो मानास जे कैप मानास के ठीक है ठीक है अब ही हम लोग इस सवाल पर फिर से आएंगे मैं सबसे पूछूंगा ठीक है सबको आना जाहिए अच्छे से अब उसकी बार सुना जाब स अब आहिए मैंने तुम्हों नगए छी सिखायती ही जूरिट वेक्टर है याद है जूरिट वेक्टर मतलब क्या होता है इसकी वाल्यू 1 होती है उसको मैंने लिख या क्या तरीका दिका था वेक्टर को डिवाइट रोस पर वन्ही चूप ते साथ है इस इस ए इसकी आ अभी में कोशन दोगा तुम्हारा काम क्या है सब कोई आणसर देगा e vector का magnitude निकाले सब कोई निकालेगा कि मैं यहाँ पे formula बिखेखें ओ magnitude टाब formula होगा root over अगर यह ऐसा होता है ऐसा हो हमालो कुई vector हैLab बाकी सबको ए आंसर दो सबको ए आंसर देगा इसका खॉम लगा था ए एक स्कोर इसका खॉम लगा है यह जनरल हो गया यह नंबर दिखा देगा एक स्केवर ले टू इवाई के बदले वान कुछ ली तो वान है मतला ठीक है पड़ा फड़ा इसका आसर निकाला है सबको ए आसर दो find a vector a vector मतलब magnitude लिकाला है a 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 खाली स्क्वायर करो सबको और रूट पर डाल दो सब को यह आसर दो कि स्क्वायर करो सब कहरें का स्क्वायर करो तू नहीं आएगा तू नहीं आएगा बाकी लोग का अंसर दो ठीक है सब मुझे सब मुझे सारे बच्चों से आंसर चाहिए कि प्रिंज का तो बना अंसर अरे खाली फॉर्मूला लिग दिया मैंने बस सब का स्क्वायर करो या स्क्वायर करो आड करो स्क्वायर करो एड करो और स्कॉर्म नहीं आएगा जिसी का क्याा यहां पे टू है सब्सक्त्ना नहीं ऐगा और स्क्राइगा तू स्क्राइग अ कृ स्क्वायर अगया रह छैट क्लास के लाग प्रिंद बा para कहां से आएगा, कि क्या लिख्या है मैनि फुक्तु का स्क्वार् यहां फर ऊवर्ड वनका स्क्वार्ण का icos सहीर द्रूत अप जिसने भी अभी आपसर नहीं दिया है वह इसका निकाल होगी कि इसका मैनली कलर लिशे महा है है किसका बतो क्या आइगा हुर्दास पर्षत करो जो आंसर दे जिन्न को भी पर्न्स तुम दो आंसर देश्क और इसने भी गलत दीया है वेशन दों पर में पर्ड़ा-फट रिखा ऑनसर िवेश और धूभी है चील सफिटरा मेरी कुरOTH है प्रिंज दो आंसर प्रिंज फाइब कहां से आएगा कि 3 का स्पर क्या हो जाएगा 9 1 का स्पर क्या हो जाएगा कुछी तो 1 है यहां पर 1 का स्पर 1 यहां कुछी तो 1 है 1 का स्पर 1 तो रूट ओवन 11 ठीक है तो I think सब को ही आगिया ना कि magnitude कैसे निकालेंगे किसी वेक्टर का अब सुना जान से आगे की बार एक कोश्चन जो है रहा बहुत इंपोर्टन कोश्चन है ठीक है हाँ तो magnitude निकालने आगे सबको भी अब कोश्चन को आगा इसमें Find a unit vector a unit vector along a vector एक unit vector निकालो along a vector तो हमने क्या सीखाया यह answer हमारा हो जाएगा a cap यह हमको निकालना है a cap का फॉर्मुला क्या होता है a vector by इसका magnitude यह हो जाएगा 2 i cap plus j cap plus k cap by इसका magnitude क्या आएथा अभी निकाला था हमें root 6 निकाला था ठीक है यह हमारा हो जाएगा unit vector यह हमारा answer हो इसका हम चाहे तो आइसा भी ली सकते है 2 i cap by root 6 plus j cap by root 6 plus k cap by root 6 this is our final answer कभी भी unit vector निकालने के लिए बोला जाए बोला कि यह कोई vector है एक unit vector निकालो इस direction में तो इस पूरे vector को पकड़ो उसके ही magnitude चे डिवाइट कर दो और हमें क्या मिल जाएगा उससे unit vector मिल जाएगा उस vector कि अलो जैसे अगर यह पुरा a vector है तो यह हमारा क्या बन जाएगा इतना चोटा सा पाट हो जाएगा यह एक क्याप हमारा हो जाएगा किसी को नहीं सवज में आया तो पूछो इस हम सिंपल है unit vector निकालने का तरीका divide the vector by its magnitude magnitude निकालने का तरीका सबको आ गया है root करके कैसे करके निकालते अब है magnitude के value दी होगी जा बोले magnitude के value दी होगी यह तो निकालने पड़ेगी ना अभी कैसे निकाला इसको तो निकाला ना अभी root over 2 का square 4 को अभी screen पे आ नहीं रहा है अगर magnitude निकालने बोले ना तो आंको जो formula हमने सीखा ना अभी यह इसके पहले वाला question बन गया था root 6 answer आया हमने क्या कि इसको root 6 से divide कर दिया हमने किसे divide कर दिया root 6 से हम magnitude पहले निकालना शीख लिए अब उस vector को उस magnitude से divide कर देते हमें exam में magnitude दिया नहीं जाता है हमें vector दिया जाता है उस vector से पहले magnitude निकालते हैं और फिर हम उस vector को magnitude से divide कर देते हैं बस कोई लिक कर देते हैं ठीक है अगर network issue है मैं कोई लिक कर देते हैं मैं recording कर रहा हूं ठीक है मैं सब कुछ record रोके भेज़ दूंगा भी उसके बाद कभी हम से अगर ऐसा पूछ ले कि हमारे पास एक vector है a vector equal to i cap plus j cap plus k cap और दूसरा vector है b vector equal to 2 i cap plus j cap plus 3 k cap यह के a vector plus b vector की value find करो simple क्या करेंगे add करो 1 plus 2 कितना हो जाएगा 3 i cap 1 plus 1 क्या हो जाएगा 2 i cap 1 plus 3 कितना हो जाएगा 4 k जब add करने बोले ना इसको इसको add करो इसको इसको add करो simple सबको आगे समन में यह चीज़ कि add कैसे करते है vector को simple simple questions आते इसको आड कर सकते है अब एक question देखो आगे पूसिए उन करो पूसिए उन करो जब एक अपर और आगे इस 1,1 is a, and position of particle V is of particle B equals to 2,1,1 write o, a vector write o, b vector लिख सकतो इसको यह a है हमें बताना है o, a क्या होगा सही रचिप, बाकी सबकों लिख सकता है लिख के दिखाऊ, सबकों में लिख के भेजो o, a क्या होगा मैं o, a तुमाने लिख देता हो, 1 तुम लोग o, b को खुद से लिख होगे i, cap, plus j, cap, plus k, cap one का, one i, cap, one j, cap, one k, cap o, b लिखो तो सबको ही 2, 1, 1 है तो 4 o, b क्या आएगा सही है अब बोलो 4 आएगा, क्या o, b नहीं, ऐसा लिखो ना, जैसे ये one था, one था, one था ये two है ना, two i, cap plus j, cap, plus k, cap जो भी या नमबर दिखते हैं ना उसके बाजू में i, j, k लगा दो बस और कुष्टी कर दा आई बाज समझ में आई बाज समझ में जो भी नमबर दिखे नमबर दिखे उसके बाजू में i, j, लगा दो याद रखना, unit vectors जो होता है ना, जैसा तुम लोग पढ़के रखे देना, maps में coordinate axis 1, 2, 3, 4 बिल्कुल भही चीह जाहिए सही है, दुरू भी very good, 2i cap, plus j cap, plus k cap, सही है अड़े बाजी तरह नेटवर्क पर दिख्कत होगा और प्रेंस अभी तुमको नहीं दिख रहा तो मैं क्या खरूँ यहां से टेंशन मतलब प्रेंस, मैंना तुमको वीडियो इसकी भेज़ दूँगा अगर तुम्हें प्रॉब्लम है तुम्हें वीडियो भी इस दूँगा, ठीक है अगर इसमें ओ नहीं दिया होगा हाँ ओ का गॉर्डिनेंट नहीं दिया होगा ओ तो ओरिजिन लेते हैं ना ओ इस ओरिजिन अच्छा अब देखो अब यह कॉर्शन आएगा find a-b-vector क्या निकालना है a-b-vector अब देखो तो यह a-b-vector